जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आप सभी का TopperGyanacademy में। कैसे हैं आप सब, उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर कि एनडी का Result Out हो चुके हैं। यदि आपने नहीं देखा तो जल्दी से जाएं और अपना रिजल्ट चेक करें, ठीक है। कैसे चेक करना है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। एंड सबसे मेन पॉइंट यहाँ पर आता है कि आप सभी की कट ऑफ क्या गई है और कितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं और साथ में कट ऑफ ने क्या किया, ठीक है, हाई गई है या फिर आपकी ज़्यादा गई है, कम गई है, सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं ओवरऑल। उससे पहले आप लोग क्या करेंगे, अपना रिजल्ट है वो चेक करेंगे, कैसे करना है वो तो आपको TopperGyanacademy के नाम से टेलीग्राम मिलेगा, आप लोग जाएं उस पर जाकर क्या करेंगे, सर्च करेंगे, यहाँ पर आप सभी को दिखाई देगा यहाँ पर, ठीक है, एनडी का रिजल्ट आपको मिलेगा। तो जाकर आप लोग इसको क्या करेंगे, यहाँ से डाउनलोड करने के बाद इससे ओपन करेंगे और जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो इस टाइप से आप सभी को जो रिजल्ट है वो आप सभी को यहाँ पर इस टाइप से दिखाई देगा, ठीक है। तो आप लोग इसमें से अपना जो भी रोल नंबर है, आप लोग अपना रोल नंबर सर्च कर लेंगे। इस टाइप से आपको रोल नंबर दिखाई देगा, आपको ऊपर सर्च कर लेना है, यहाँ पर आप सभी को सर्च वाला ऑप्शन भी होगा, ठीक है। आप लोग यहाँ से अपना जो भी रोल नंबर है इस टाइप से आप लोग सर्च कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग सर्च करने के बाद आपका जो रोल नंबर होगा वो यहाँ पर आपको इस टाइप से दिखाई देगा, ठीक है। अगर आपका रोल नंबर, आपके नंबर आ चुके हैं, आप सभी के लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है, हमारी तरफ से एंड हमारे TopperGyanacademy की तरफ से अपनी एसएसबी की तैयारी करनी स्टार्ट कर दें। और अगर आपका नहीं आया तो नेक्स्ट टाइम के लिए आप लोग हमारे साथ तैयार हो जाएं, ठीक है, तैयारी करने के लिए। यहाँ पर देखते हैं एनडीए का जो रिजल्ट है उसकी जो कट ऑफ है वो कितना गया है। काफी लोगों के डाउट थे कि कट ऑफ कितना गया है, ठीक है, आप लोग एक बार बता दें तो कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे। एंड नेक्स्ट पॉइंट आपके यहाँ पर आते हैं कि इस बार कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है, टोटल कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। तो इस बार मैं आपको बता दूं जो आप सभी के जो टोटल कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं वो हुए हैं यहाँ पर आप सभी के आठ हज़ार फिफ्टी एट कैंडिडेट, ठीक है, आठ हज़ार अट्ठावन कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं। गलती से लिखा गया आप सभी का अट्ठावन कैंडिडेट यहाँ पर आप सभी के सेलेक्ट हुए हैं। अगर बात करते हैं लास्ट टाइम कितने सेलेक्ट हुए थे, तो लास्ट टाइम आप सभी के आठ हज़ार दो सौ छप्पन, आठ हज़ार दो सौ छप्पन कैंडिडेट यहाँ पर आप सभी के लास्ट रिजल्ट में सेलेक्ट हुए थे, यानी कि एनडीए के फर्स्ट रिजल्ट आने के बाद में। और उन सभी के फिर एसएसबी इंटरव्यू हुए थे। अगर आप सभी को कुल मिलाकर अगर बता दूं तो इस बार दो सौ कैंडिडेट, ठीक है, दो सौ बच्चे यहाँ पर कम सेलेक्ट हुए हैं लास्ट टाइम के मुकाबले, यानी कि जो आपका एग्जाम था वो थोड़ा सा हार्ड आया था, ठीक है, यानी कि आपके last compare to last exam के मुकाबले, तो इसलिए थोड़े से बच्चे कम सेलेक्ट किए गए हैं। एंड कट ऑफ भी आप सभी की मेंटेन रखने की कोशिश की गई है। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं आप सभी का जो यहाँ पर जो कितने कैंडिडेट, ठीक है, आपको आ गया वैकेंसी कितनी आप सभी के यहाँ पर चार सौ वैकेंसीज हैं। कितनी वैकेंसीज है यहाँ पर, चार सौ वैकेंसीज है। मगर यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट आता है कि एक कैंडिडेट के लिए, एक कैंडिडेट के लगभग और लगभग यहाँ पर बीस कैंडिडेट से, ठीक है, बीस कैंडिडेट को मात देकर यानी कि उनको पीछे छोड़कर सिलेक्शन लेना होगा, ठीक है। आपको बता दें इसमें से बीस में से एक कैंडिडेट को यहाँ पर सिलेक्शन मिलने वाला है, ठीक है, बीस में से एक, आप लोग हिसाब लगा सकते हैं, ठीक है। तो आपको एसएसबी इंटरव्यू की तैयारी उसी हिसाब से करनी है। मेन पॉइंट आपके यहाँ पर आता है कि आप सभी के यहाँ पर जो सिलेक्शन है, यानी कि जो आपकी कट ऑफ है वो क्या गई है। तो मेरे मुताबिक अगर कट ऑफ की बात करते हैं तो लास्ट टाइम लगभग जो लास्ट टाइम की कट ऑफ होगी आपकी रिटर्न एग्जाम की कट ऑफ अलग जाती है एंड आप सभी की फाइनल जो कट ऑफ है वो अलग जाती है, ठीक है। रिटर्न और फाइनल कट ऑफ में काफी डिफरेंस यहाँ पर देखने मिलते हैं, लगभग 10 से 15 से 20 नंबर तक का डिफरेंस यहाँ पर आपका देखने के लिए मिलता है। अगर मैं आपको एक पॉइंट बता दूं कि कट ऑफ क्या गई थी लास्ट और इस बार की, लगभग 340 से 342 के बीच में कट ऑफ गई है। अभी फिलहाल की जो कट ऑफ है 340 से लेकर 342 के बीच में कट ऑफ गई है, जो भी अभी तक आंकड़े मिले हैं बच्चों का कहना है। बाकी बात करते हैं कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, आपके अब तक कितने मार्क्स आ रहे हैं वो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि आपके जो आंसर की से मिलाने के बाद कितने मार्क्स आपके बने हैं, ठीक है, जो आपने मिला है, और वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मगर ये फाइनल कट ऑफ थोड़ी सी आपकी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, और ये कट ऑफ आप सभी की 350 के आसपास तक पहुंचने की उम्मीद है, 350 के आसपास तक पहुंचने की उम्मीद है, क्योंकि जो आपका फाइनल रिजल्ट है वो आपका आएगा जब आप सभी का, ठीक है, जो आपकी जो एक्चुअल कट ऑफ है, जो आपकी रियल कट ऑफ है, रियल नंबर है, जो आप सभी के जो रियल मार्क्स है ना वो कब आएंगे, वो आएंगे आप सभी के जो फाइनल रिजल्ट आएगा। और फाइनल रिजल्ट कब आएगा आप सभी का, तो ये आप सभी का लगभग और लगभग अब से छः महीने बाद, ठीक है, छः से सात महीने बाद आएगा। और जो आप सभी की ज्वाइनिंग है वो ट्वेंटी थर्ड जुलाई को, तेईस जुलाई को होने वाली है एनडी की जो कोर्स की ज्वाइनिंग है, जो आप ट्रेनिंग पर जाएंगे। तो यानी कि अभी काफ़ी टाइम है, तो आप सभी के जो फाइनल रिजल्ट है, फाइनल रिजल्ट के पंद्रह दिन बाद आप सभी के मार्क्स आएंगे, उससे पहले आप सभी के मार्क्स नहीं आएंगे, ठीक है। और वहां पर ही पता चल पाएगा आपके कितने मार्क्स हैं। तो आप लोग इसी इस टाइम पर आप लोग एक एनालिसिस कर सकते हैं, या फिर आप लोग अपना बता सकते हैं कि भाई मेरे इतने मार्क्स थे, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, तो कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएं। एंड नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, आप सभी के यहाँ पर डाउट है कि भाई आने वाले टाइम की तैयारी कैसे करनी है, उसके लिए आप लोग मेरे चैनल से जुड़ जाएं। मैं आप सभी को अब से अलग से गाइड करता रहूंगा, ठीक है। एंड कोस्ट गार्ड के लिए स्पेशल क्लासेस शुरू कर दी हैं, साथ में एयरफोर्स की भी क्लासेस शुरू कर दी हैं, ठीक है। अगर किसी को कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपकी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। एंड चैनल को सब्सक्राइब करें एंड टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लें, वहां पर आपको सारे के सारे पीडीएफ देखने के लिए।